तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं lazypay, MobiKwik, ring pay later या फिर Amazon पे बैलेंस को बैंक में ट्रांसफर करने की। क्योंकि गाइस अगर आपको इनमें से किसी की भी लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना है तो देखो मेरे पास एक ऐसा ऑप्शन है जिसके थ्रू आप लोग इनमें से किसी की भी लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन आप में से काफ़ी लोगों को पेमेंट प्रूफ चाहिए होता है, यानी कि काफ़ी लोग मुझसे मैसेज करके बोलते हैं कि भाई आप मुझे पहले पेमेंट प्रूफ दो कि आप मेरी पेमेंट बैंक में ट्रांसफर कर दोगे। तो देखो आप लोगों का सवाल बिल्कुल सही होता है, आप लोग बिल्कुल सही क्वेश्चन करते हो, क्योंकि आजकल क्या हो रहा है कि बहुत ज़्यादा फ्रॉड हो रहा है। बहुत लोग क्या करते हैं कि वो सामने वाले से पेमेंट करवा लेते हैं, यानी कि pay later to bank transfer करने के नाम पे पेमेंट करवा लेते हैं और बाद में उस यूजर को ब्लॉक कर देते हैं और उसकी पेमेंट रिफंड नहीं करते। लेकिन आप लोग विश्वास करिए कि भाई हम ऐसा काम नहीं करते। इसलिए इसमें आपको इस वीडियो में दो मेथड बताऊंगा। एक तो मैं अपना मेथड बताऊंगा जहां से आप lazypay, MobiKwik, ring pay later, Amazon pay, Cashi shopping loan वगैरह बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। इसके अलावा इसमें आपको दूसरा भी तरीका बताऊंगा। अगर आपको मेरे थ्रू इनमें से किसी भी पे लेटर की लिमिट बैंक में नहीं ट्रांसफर करवाना है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको दूसरा तरीका बता दूंगा जिससे कि आप सेल्फ ट्रांसफर करके, यानी कि खुद से ही इनमें से किसी भी पे लेटर की लिमिट आप अपने आप से ही बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। आपको मुझसे कांटेक्ट करने की कोई भी जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको मुझ पे भरोसा है, मुझ पे ट्रस्ट है, तो आप लोग मेरे थ्रू भी lazypay, MobiKwik, ring pay later, Amazon pay balance और कैसी शॉपिंग लोन लिमिट मेरे से भी बैंक में ट्रांसफर करवा सकते हो। तो देखो सबसे पहले मैं आपको अपना तरीका बता देता हूँ। अगर आपको मेरे थ्रू इनमें से किसी भी पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना है तो आपको क्या करना होगा। अगर मेरे थ्रू आपको अपने पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर नहीं करना है तो मैं आपको दूसरा भी तरीका बता दूंगा जिसके थ्रू आप lazypay वगैरह की लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। देखो इन दोनों के अलावा आपको कोई भी मेथड नहीं मिलेगा जहां से आप lazypay, मोबीक्विक वगैरह की लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर पाओ। अगर आपको इस टाइम lazypay की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना है तो जो मेथड मैं आपको बता रहा हूँ इसी प्लेटफॉर्म के अंदर आपको इन पे लेटरों का ऑप्शन मिलता है। इसी प्लेटफॉर्म की मदद से आप पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको सबसे पहला ऑप्शन बताता हूँ, यानी कि अपना ऑप्शन बताता हूँ। मेरा ऑप्शन यानी कि मेरा प्लेटफॉर्म यूज करने के लिए आपको व्हाट्सअप का यूज करना पड़ेगा, यानी कि मेरे से कॉन्टैक्ट करने के लिए, मेरे थ्रू अपने पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करवाने के लिए आपको व्हाट्सअप पे आना पड़ेगा। व्हाट्सअप पे आने के बाद इसमें आपको एक नंबर देता हूँ जो कि आपको नंबर स्क्रीन पे भी दिख रहा है, लेकिन स्क्रीन वाले नंबर पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना है क्योंकि स्क्रीन वाले नंबर पे काफ़ी लोग छेड़छाड़ करते हैं, नंबर को एडिट करके अपना नंबर लगा देते हैं। तो देखो नंबर आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा है और नंबर मैं आपको बोल भी रहा हूँ, तो जो नंबर मैं आपको बोल रहा हूँ इस नंबर पर आपको फोकस करना है। तो नंबर है इस nine eight seven three six nine double one six nine, जो कि मैं आपको एक बार और ये नंबर रिपीट कर देता हूँ, nine eight seven three six nine double one six nine. आप लोग जैसे इस नंबर को ऐड करके ओपन करेंगे उसके बाद ये जो प्रोफाइल है आपके सामने आ जाएगी। आपने इसको ओपन कर लेना है। आप जैसे इसको ओपन करोगे देखो यहाँ पे आपको करना क्या है, यानी कि जैसे आप लोग मेरा नंबर ये ऐड कर लेते हो उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको एक हाई हेलो का जो भी है आपने मैसेज एंटर कर देना है, ठीक है। और उसके बाद गाइस हमारी तरफ से आपके पास एक लिस्ट आ जाएगी, जो भी पे लेटर अवेलेबल होगा, जो भी चार्जेस लग रहे होंगे, जो भी सेटलमेंट टाइम वगैरह होगा वो सभी उसमें मेंशन होगा। तो ये आप लोग अपने अकॉर्डिंग चेकआउट कर लेंगे। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो कि कौन कौन सा पे लेटर हमारे पास अवेलेबल है जिसकी लिमिट आप लोग हमारे थ्रू बैंक में ट्रांसफर करवा सकते हो। यहाँ पे सेटलमेंट टाइम एंड चार्जेस भी बताए गए हैं।
इसके अलावा गाइस आपको यहाँ पे अपनी कुछ डिटेल सेंड करनी होती है, यानी कि आपको अपनी अकाउंट डिटेल और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी वगैरह हमें सेंड करना होता है। उसके अलावा आपको एप्लीकेशन का नाम, यानी कि किस एप्लीकेशन से आप अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहते हो वो भी आपको बताना होता है। तो उसके बाद गाइस हम लोग आपको एक पेमेंट लिंक भेजते हैं जिस पे क्लिक करके आपको पेमेंट करना होता है। और पेमेंट करने के बाद गाइस आपको एक इनवॉइस मिलता है, यानी कि आपके ईमेल पे पेमेंट की सभी डिटेल आ जाती है। तो उस इनवॉइस मेल का आपको स्क्रीनशॉट लेके हमें भेजना होता है। उसके बाद टी प्लस टू के अंदर आपकी जो सेटलमेंट है, यानी कि आपका जो अमाउंट है वो आपके बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो देखो हमारे थ्रू अगर आप lazypay वगैरह की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करवाते हो, lazypay, मोबीक्विक, रिंग पे लेटर या फिर जो कैशी का शॉपिंग लोन है, अगर इनकी लिमिट या फिर अमेजोन पे बैलेंस को हमारे थ्रू बैंक में ट्रांसफ़र करवाते हो तो उसके लिए तो आपको पंद्रह परसेंट के चार्ज देने होते हैं। और सेटलमेंट का टाइम है टी प्लस टू का, यानी कि दो वर्किंग डेज के अंदर ये अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफ़र करा जाता है। अगर बीच में संडे या फिर कोई सरकारी छुट्टी, बैंक हॉलीडे पड़ गया तो उस केस में आपका अमाउंट ट्रांसफ़र नहीं करा जाएगा, अगले दिन आपके बैंक में आपका अमाउंट ट्रांसफ़र करा जाएगा। तो देखो अगर आपको हमारे पे ट्रस्ट है, हमारे थ्रू आप जो है lazypay वगैरह की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो पंद्रह परसेंट के चार्जेस लगेंगे और टी प्लस टू के अंदर आपका अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। अगर आपको हमारे पे भरोसा नहीं है, देखो आप में से काफ़ी लोग जो है हमसे पेमेंट प्रूफ मांगते हैं, तो भैया हम किसी को पेमेंट प्रूफ नहीं देते, क्योंकि गाइस हम कोई गलत काम नहीं करते, इसलिए हम किसी को पेमेंट प्रूफ नहीं देते, किसी को लालच नहीं देते कि भैया हमसे इतने लोग ट्रांसफ़र करवा रहे हैं या हमने आज इतनी पेमेंट करा, इतनी पेमेंट ट्रांसफ़र करा, इतने लोग हमसे ट्रांसफ़र करवा रहे हैं, ऐसा कोई काम हम नहीं करते। हम किसी को कोई भी पेमेंट प्रूफ का स्क्रीनशॉट नहीं देते, ना ही कोई ट्रांजेक्शन का, ना ही पेमेंट रिसीव का, ना ही पेमेंट सेंड होने का, किसी भी प्रकार का कोई भी पेमेंट प्रूफ हम किसी को नहीं देते। अगर आपके मन में डाउट है, आपको शंका है, तो मैं आपको दूसरा मेथड बता देता हूँ। देखो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप चाहे मेरे थ्रू किसी पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करवाओ या जो दूसरा मेथड बता रहा हूँ उसके थ्रू आप अपने पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करो। आपका काम होना चाहिए, आपकी लिमिट आपके बैंक में ट्रांसफ़र होना चाहिए। आप किसी भी मेथड से करो, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन भाई मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करता हूँ, खास करके उनसे कि जो मैसेज करके पेमेंट प्रूफ मांगते हैं, तो भैया आप ऐसा काम ना करिए। आप किसी को मैसेज करके ये मत बोलिए कि भैया आप मुझे पेमेंट प्रूफ दो कि आप मेरी पेमेंट ट्रांसफ़र करवा दो। देखो फ्रॉड करने वाला तो आपको दुनिया भर के पेमेंट प्रूफ सेंड कर देगा, वो तो हजारों पेमेंट प्रूफ, हजारों स्क्रीनशॉट आपके पास सेंड कर देगा। अगर कोई फ्रॉड है, अगर किसी को आपके साथ फ्रॉड करना है तो वो बंदा आपको हजारों पेमेंट प्रूफ सेंड कर देगा कि भैया हमारे पास इतनी पेमेंट आ रही है, हम इतने लोगों की पेमेंट ट्रांसफ़र कर चुके हैं, ये है स्क्रीनशॉट, ये है, ये है। तो भैया हम ऐसा काम नहीं करते। अगर आपको हमारे पे ट्रस्ट नहीं है तो आप बिल्कुल भी पेमेंट मत करिए, बिल्कुल भी कॉन्टैक्ट मत करिए, मेरी तो सीधा रिक्वेस्ट है। इसके बाद भी अगर आपको ट्रस्ट नहीं है, इसके बाद भी अगर मेरे पे भरोसा नहीं है, तो मैं आपको दूसरा मेथड बताता हूँ जो इस टाइम वर्किंग है। देखो आप में से काफ़ी लोग बोलते हैं कि भाई आप तो एक ही वेबसाइट के बारे में बार बार बताते हो, तो मैं उनको बता दूं कि भैया इस टाइम एक ही वेबसाइट वर्क कर रही है, एक ही वेबसाइट की मदद से आप अपने पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो, जो कि उस एक वेबसाइट के अलावा आपको किसी अदर मेथड पे lazypay का ऑप्शन नहीं मिलेगा जहां से आप lazypay की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र कर पाओ। वैसे तो आपको शॉपिंग एप्लीकेशन वगैरह पे lazypay का ऑप्शन मिल जाएगा, आप लोगों को बहुत लोग बताएंगे भी कि आप जो है यहाँ से ऐसे ऐसे करके lazypay की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र कर लो, ऑर्डर लगा दो, बाद में ऑर्डर कैंसिल कर दो, इससे आपकी lazypay की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो वो सिर्फ एक टाइम बेस्ड है, उससे आपकी कोई भी लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र नहीं होती है।
लेकिन जो एक वेबसाइट मैं आपको बार बार बताता हूँ ना, वो हमेशा वर्क करती है, उसके थ्रू जेन्युइन में आपकी लिमिट आपके बैंक में ट्रांसफ़र हो जाती है। तो वो एक वेबसाइट का नाम है जो आप लोग बार बार कमेंट करके बोलते हो कि आप एक ही वेबसाइट बताते हो, तो उस एक वेबसाइट का नाम है भैया जिंगजोय, जो कि इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। अगर आप लोग चेकआउट करना चाहो तो इसको चेकआउट कर सकते हो, जो कि यहाँ पे देख सकते हो आपको अमेजॉन पे, मोबीक्विक, पेटीएम पोस्ट पे और यहाँ पे lazypay, post पे, फ्री चार्ज पे लेटर और मोबीक्विक जिप का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। लेकिन इस वेबसाइट को यूज करने से पहले आपको केवाईसी वगैरह कंप्लीट करना होता है, क्योंकि इस वेबसाइट को किस प्रकार से यूज करना है इसका फुल प्रोसेस के साथ वीडियो पहले ही मैंने आप लोगों को दे रखा है। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा और आप लोगों का इसका प्रोसेस नहीं पता है तो आप लोग सबसे पहले जाके उस वीडियो को चेकआउट कर लेंगे, जिसपे कि मैंने आप लोगों को पूरा प्रोसेस बता रखा है कि किस प्रकार से केवाईसी करना है और किस प्रकार से आपको ट्रांजेक्शन वगैरह करके अपने lazypay, Amazon पे बैलेंस या फिर मोबीक्विक जिप वगैरह की लिमिट यहाँ से बैंक में ट्रांसफ़र करना है। जो कि गाइस मैं आपको इसके चार्जेस वगैरह देखो बता देता हूँ, बाकी प्रोसेस तो मैं आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन इस पर क्या चार्जेस लगेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप यहाँ lazypay वगैरह को सेलेक्ट करते हो, उसके बाद गाइस यहाँ पे आपके सामने lazypay का ऑप्शन आता है, आपको दोबारा lazypay पे क्लिक करना होता है। तो यहाँ पे आपको जो है ट्रांजेक्शन चार्जेस वगैरह बताए जाते हैं और यहाँ पे आपका जो है सेटलमेंट टाइम बताया जाता है। जो कि अगर आप लोग इस मेथड को यूज करते हो, इनके थ्रू lazypay की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करते हो, तो ये लोग आपसे थर्टी परसेंट का चार्ज लेंगे, लेकिन आपका जो अमाउंट है वो भैया सेम डे यानी कि उसी दिन आपके बैंक में ट्रांसफ़र कर देंगे। लेकिन मेरे से अगर आप अपने पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करवाते हो तो मैं आपसे पंद्रह परसेंट का चार्ज लूँगा और टी प्लस टू के अंदर आपकी जो सेटलमेंट है वो कंप्लीट कर दूंगा। यानी कि अगर आप यहाँ से इनके थ्रू अपने पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करते हो तो आपको जो है तीस परसेंट के चार्जेस लगेंगे, लेकिन आपका जो अमाउंट है वो भैया सेम डे ही आपको मिल जाएगा शाम के छः बजे से पहले। लेकिन अगर आप हमारे थ्रू पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करवाते हो तो पंद्रह परसेंट के चार्जेस लगेंगे और टी प्लस टू के अंदर आपकी सेटलमेंट यानी कि दो दिन आपको वेट करना पड़ेगा। तो ये देखो भैया आपने अपने अकॉर्डिंग डिसाइड कर लेना है। जो लोग पेमेंट प्रूफ मांगते हैं उनको मैंने ये दोनों ही ऑप्शन बता दिए। अगर आपको मेरे पे भरोसा नहीं है भैया, आप मेरे से पेमेंट प्रूफ मांग रहे हो तो आप यहाँ पे आओ, इस वेबसाइट को यूज करो और यहाँ से lazypay वगैरह की लिमिट अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर लो। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम प्रोफाइल का लिंक है, तो आप लोग मुझसे इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो, कॉल कर सकते हो या फिर मैसेज कर सकते हो अगर आपके सामने कोई दिक्कत आ रही है तो, ठीक है। बाकी आपने डिसाइड कर लेना कि भैया आप जो है किस मेथड के थ्रू अपने पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करना चाहते हो।